तो हेडिंग डालिए डिजिटल, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स पढ़ेंगे आप। तो जो सिग्नल होते हैं उसमें क्या होता है, एक एनालॉग सिग्नल होता है और दूसरा क्या होता है, डिजिटल सिग्नल होता है। तो एनालॉग सिग्नल का मतलब क्या होता है, जिसमें कंटिन्यूअस वैल्यू होती है, या तो टाइम के रिस्पेक्ट में, ठीक है, या फिर वैल्यू के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो या तो टाइम कंटिन्यूअस होगा या फिर वैल्यू कंटिन्यूअस होगी। तो ऐसे जो सिग्नल होते हैं जो कंटिन्यूअस फंक्शन होते हैं, यहाँ पे ये लगातार क्या है, फंक्शन है, ठीक है। तो यहाँ पे किसी भी इंस्टेंट पे, जैसे इंस्टेंट पे देखेंगे अपने को ये वैल्यू मिलेगी, इस इंस्टेंट पे ये वैल्यू मिलेगी, ठीक है, इस इंस्टेंट पे ये वैल्यू मिलेगी। तो यहाँ पे ये टाइम के रिस्पेक्ट में लगातार क्या है, सिग्नल्स कंटिन्यूअस है, ठीक है। या फिर देखेंगे कि जो ये मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू के रिस्पेक्ट में भी कंटिन्यूअस है, ठीक है। तो यदि देखेंगे कि यहाँ पे इस मैक्सिमम और इस मिनिमम के बीच की सारी वैल्यू, ठीक है, इस सिग्नल्स में प्रेजेंट है। तो या तो टाइम कंटिन्यूअस होता है या फिर वैल्यू कंटिन्यूअस सिग्नल होता है। तो उस सिग्नल को क्या बोलते हैं वहाँ पे, एनालॉग, या सिंपल बोल सकते हैं ऐसा सिग्नल जिस जो कंटिन्यूअस फंक्शन ऑफ क्या होता है, टाइम होता है, समय का लगातार फंक्शन होता है, उसको बोलते हैं एनालॉग सिग्नल। तो इसमें इनपुट और आउटपुट की सेवरल वैल्यूज हो सकती हैं, कई वैल्यूज हो सकती हैं, है ना। इसमें ये इनपुट हम ये भी दे सकते हैं, इसमें इनपुट हम ये भी दे सकते हैं, इसमें इनपुट ये भी दे सकते हैं। तो यहाँ पे इनपुट एंड आउटपुट की क्या हो सकती हैं, वेरियस वैल्यूज हो सकती हैं, सेवरल वैल्यूज यहाँ पे हो सकती हैं। तो जैसे हमारी साइन वेव है, कोसाइन वेव है, तो इस प्रकार के सिग्नल्स को क्या बोलेंगे यहाँ पे, एनालॉग सिग्नल बोलेंगे, ठीक है। तो फिर डिजिटल सिग्नल्स किसको बोलते हैं, तो डिजिटल सिग्नल्स का मतलब होता है ऐसे सिग्नल्स जिनमें ओनली टू डिस्क्रीट वैल्यू होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टाइम और वैल्यूज दोनों में से कोई भी कंटिन्यूअस नहीं होगा, दोनों ही क्या होंगी, डिस्क्रीट वैल्यू होंगी, ठीक है। तो यदि हम देखेंगे कि इसमें क्या होता है, जैसे कि यहाँ पे जीरो है, ठीक है, जीरो से वैल्यू सीधे चेंज होके क्या हो जाती है यहाँ पे, यदि ये वोल्टेज है तो ये हो जाती है फाइव वोल्ट, ठीक है। अब ये इस टाइम के रिस्पेक्ट में यहाँ पे क्या रहेगी, फाइव वोल्ट ही रहेगी, ठीक है। और फाइव वोल्ट के बाद में सीधे चेंज होगी तो क्या हो जाएगी, जीरो वोल्ट होगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कि ये फाइव वोल्ट के बाद में चेंज हुई तो डायरेक्ट क्या हो गई, अब ये जीरो हो गई, अब ये यहाँ पे जीरो ही रहेगी, ठीक है। और जीरो से सीधे चेंज होके क्या होगी, यहाँ पे फाइव होगी।
फाइव ही रहेगी। फाइव से चेंज होगी तो डायरेक्ट ज़ीरो हो जाएगी, ज़ीरो वोल्ट हो जाएगी, ज़ीरो वोल्ट रहेगी, फिर चेंज होगी तो सीधा फाइव वोल्ट हो जाएगी। तो इस प्रकार से यदि हम देखें यहाँ पे, ठीक है, इसमें क्या होती है, मतलब टाइम भी डिस्क्रीट वैल्यू पे है और जो अपना वैल्यूज़ होती हैं वो भी डिस्क्रीट होती हैं। टाइम भी डिस्क्रीट होता है और वैल्यू भी डिस्क्रीट होती हैं। तो इनमें दोनों डिस्क्रीट वैल्यू होती हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं यहाँ पे, डिजिटल सिग्नल्स बोलते हैं। टाइम भी कंटिन्यूअस नहीं है, है ना। इस समय पे अपन क्या बोलेंगे, यह समय क्या है, ज़ीरो, यहाँ पे कुछ नहीं है यहाँ पे, है ना, बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पे इसमें वैल्यू और टाइम दोनों ही क्या होंगे, डिस्क्रीट होंगे। तो ऐसे सिग्नल्स को क्या बोलते हैं, डिजिटल सिग्नल बोलते हैं, ठीक है। तो डिजिटल सिग्नल्स के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, नंबर सिस्टम का यूज़ करते हैं। तो नंबर सिस्टम में क्या होता है, हमारा बाइनरी नंबर सिस्टम होता है, है ना। जैसे तो बाइनरी में क्या होते हैं, ज़ीरो एंड वन, ये टू बिट होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे यदि सिग्नल्स क्या होता है, लो होता है, लो यानी ज़ीरो है ये, तो इस ज़ीरो वोल्ट, ज़ीरो को हम बाइनरी में किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये बाइनरी है। तो बाइनरी में ज़ीरो बिट का क्या मतलब होता है, सिग्नल लो है, और वन बिट का मतलब क्या होता है, सिग्नल हाई है, ठीक है। तो ज़ीरो का मतलब क्या होता है, ज़ीरो वोल्ट यानी लो सिग्नल, हाई का मतलब क्या होता है, जैसे कि प्लस फाइव वोल्ट सिग्नल क्या है, हाई है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो सिग्नल्स हैं, इन सिग्नल्स को हम किस फॉर्म में शो करते हैं, यहाँ पे बाइनरी फॉर्म में शो करते हैं। ज़ीरो का मतलब zero volt low signal, one का मतलब plus five volt high signal, ठीक है। तो ऐसे जो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट हैं जो इन डिजिटल सिग्नल्स पे ऑपरेट होते हैं, ज़ीरो एंड वन पे, लो एंड हाई पे ही ऑपरेट होते हैं, ठीक है। तो उन इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स को क्या बोलते हैं हम वहाँ पे, डिजिटल सर्किट बोलते हैं। आई बात में? तो डिजिटल सर्किट जो होते हैं उनका ऑपरेशन किस पर बेस्ड होता है, किस पर डिपेंड करता है, नंबर सिस्टम पे उनका ऑपरेशन डिपेंड करता है। बात समझ में? तो पहले यहाँ पे हम नंबर सिस्टम देखेंगे। तो सबसे पहले उसमें लिखिए एनालॉग सिग्नल, उसमें लिखिए वे सिग्नल, वे सिग्नल जिसमें टाइम या वैल्यू दोनों में से कोई एक या दोनों, दोनों में से कोई एक या दोनों कंटिन्यूअस होते हैं, कंटिन्यूअस होते हैं, लगातार रहते हैं। ऐसे लिखिए दोनों, दोनों वैल्यू, ऐसे लिख लीजिए दोनों वैल्यू कंटिन्यूअस होती हैं, दोनों वैल्यू क्या लिखे हैं उसमें, एक मिनट रुक जाओ। वे सिग्नल जिसमें टाइम या वैल्यू दोनों में से कोई एक या दोनों कंटिन्यूअस वैल्यू होती हैं, कंटिन्यूअस वैल्यू होती हैं, कंटिन्यूअस वैल्यू होती हैं, एनालॉग सिग्नल कहलाते हैं। अतः ये टाइम का कंटिन्यूअस फंक्शन होते हैं, अतः ये टाइम का कंटिन्यूअस फंक्शन होते हैं। इनमें इनपुट एंड आउटपुट की, इनमें इनपुट एंड आउटपुट की सेवरल वैल्यूज हो सकती हैं, इनमें इनपुट एंड आउटपुट की सेवरल वैल्यूज हो सकती हैं, इनमें इनपुट एंड आउटपुट की सेवरल वैल्यूज हो सकती हैं। ठीक है, जैसे sine wave, cosine wave etcetera, जैसे sine wave, cosine wave etcetera. उसके बाद में लिखिए डिजिटल, उसमें लिखिए डिजिटल में वे सिग्नल्स, वे सिग्नल्स जिनमें ओनली टू डिस्क्रीट वैल्यू होती हैं या टू डिस्क्रीट वैल्यू होती हैं, वे सिग्नल्स जिसमें टू डिस्क्रीट वैल्यू होती हैं। अर्थात इनमें, अर्थात इनमें टाइम एंड वैल्यूज दोनों ही कंटिन्यूअस नहीं होती हैं, अर्थात इनमें टाइम एंड वैल्यूज दोनों ही कंटिन्यूअस नहीं होती हैं। डिजिटल सिग्नल कहलाते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट के डिजिटल सर्किट डिजिटल सिग्नल्स पर ऑपरेट करते हैं। ठीक है, एग्जांपल लिखिए, एग्जांपल क्या है डिजिटल सिग्नल का? Square wave, rectangle wave, square and rectangle wave, ये डिजिटल सिग्नल के एग्जांपल है। ठीक है, नेक्स्ट के डिजिटल सिग्नल्स को बाइनरी फॉर्म जीरो या वन डिजिट से रिप्रेजेंट करते हैं, जीरो या वन डिजिट से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, तो ये लिख लीजिए, जीरो का मतलब क्या होता है और वन का मतलब क्या होता है। ठीक है, तो यदि हम देखें कि जीरो या वन, ठीक है, जीरो या वन, इसको क्या बोलते हैं? वन बिट बोलते हैं। ग्रुप ऑफ फोर बिट, अब ये कुछ भी हो सकती है, जीरो जीरो वन जीरो कुछ भी हो सकती है, फोर बिट होनी चाहिए। इसको क्या बोलते हैं? वन निबल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आता है, इसको याद रखिए। ठीक है, group of eight bit, one zero one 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 zero one, ठीक है, कुछ भी हो सकती है, बट एट बिट होनी चाहिए, तो इसको बोलते हैं वन बाइट।
वन ज़ीरो टू फोर जो बाइट होती हैं, इनको क्या बोलते हैं? वन किलो बाइट ठीक है? One zero two four kilo byte को क्या बोलते हैं? One mega byte one zero two four megabyte को बोलते हैं वन गीगाबाइट और one zero two four gigabyte को बोलते हैं वन टेराबाइट। ठीक है? तो अभी टेराबाइट तक यूज़ कर रहे हैं, है ना? टेराबाइट में आई हैं हार्ड डिस्क वगैरह कंप्यूटर में। तो जो नंबर सिस्टम होते हैं, इनमें एक होता है, उसको बोलते हैं डेसिमल नंबर सिस्टम। ठीक है? तो डेसिमल नंबर सिस्टम किसको बोलते हैं? तो जो हम डेली जीवन में यूज़ कर रहे हैं, उसको क्या बोलते हैं? डेसिमल नंबर सिस्टम, ठीक है? तो इसमें ज़ीरो टू नाइन टोटल कितने डिजिट होते हैं यहाँ पे? टेन डिजिट होते हैं। तो इसमें zero to nine total ten digit यहाँ पे होंगे, ठीक है? तो किसी भी नंबर सिस्टम में जितने डिजिट होते हैं, उतना ही उसका क्या होता है? बेस होता है। तो इस नंबर सिस्टम में इसका जो बेस होता है, वो क्या होता है यहाँ पे? टेन होता है, ठीक है? तो किसी भी नंबर सिस्टम में जितने डिजिट उतना उसका क्या होगा? बेस। तो इसका बेस भी कितना होगा? टेन। तो जैसे कि यदि मान लीजिए हमने यहाँ पे लिखा हुआ है six forty five point two five, ठीक है? और ये जो ब्रैकेट के बाहर में सफिक्स है, ये लिखा हुआ है टेन। तो समझ जाइए कि इस ब्रैकेट के अंदर में जो नंबर है वो टेन बेस वाले नंबर हैं, और टेन बेस वाले नंबर कौन से हैं? डेसिमल नंबर है, ठीक है? तो ये ten base number decimal number है। अब डेसिमल नंबर में यदि हम देखें तो इसको क्या बोलते हो? इकाई, दहाई, सैकड़ा, वंस, टेंस, हंड्रेड, ठीक है? तो यदि देखें कि ये जो डिजिट होती है इसको क्या बोलते हैं? L S B, least significant bit या डिजिट बोलते हैं उसको, और इसको क्या बोलते हैं? M S B, most significant bit या डिजिट।
डी लिख देंगे, डी है तो डिजिट, बी है तो बिट, ठीक है? डी लिख देते हैं यहाँ पे। क्या डिजिट डेसिमल में नॉर्मली हम डिजिट लिखते हैं और बाइनरी में बिट लिखते हैं, ठीक है? तो यहाँ पे मोस्ट सिग्निफिकेंट क्या हो गया, ये डिजिट हो गया और ये क्या हो गया, लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट हो गया। मतलब कि ये कम महत्वपूर्ण अंक है और ये ज़्यादा महत्वपूर्ण अंक है, ठीक है? क्योंकि ये लिखा हुआ है 645, यदि 45 की जगह हम 46 लिख देते हैं तो इसकी केवल एक यूनिट्स में चेंज होगा, है ना, एक एक नंबर में चेंज होगा। यदि सिक्स की जगह हम फाइव में चेंज कर देते हैं तो इसमें हंड्रेड्स में चेंज हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ पे वंस में चेंज होगा, एक संख्या में परिवर्तन होगा और यहाँ पे सौ संख्या में परिवर्तन हो जाएगा। तो इसलिए ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये क्या होती है, कम महत्वपूर्ण है, ठीक है? तो जब भी हम नंबर सिस्टम देखते हैं तो हम कहाँ से चलते हैं उसमें, तो एलएसडी से एमएसडी की तरफ़ या एलएसबी से एमएसबी की तरफ़ चलते हैं, है ना? पॉइंट के पहले, पॉइंट के पहले, दशमलव के पहले हम कहाँ चलेंगे, एलएसडी से एलएसबी की तरफ़। तो हमने क्या बोला है कि इसका बेस क्या है यहाँ पे, टेन है। तो टेन बेस है, इसका मतलब है कि ये जो है एलएसबी से हम चलेंगे यहाँ से इस डायरेक्शन में, तो इसका जो बेस है वो क्या है, टेन है। तो इसको क्या लिखते हैं, टेन की पावर ज़ीरो। इसका बेस भी टेन है तो इसको क्या लिखते हैं हम, टेन की पावर वन। इसका बेस भी टेन है और इसको क्या लिखते हैं हम, टेन का की पावर टू, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे टेन की पावर वन यानी क्या होता है, सॉरी जीरो यानी क्या होता है वन, टेन की पावर वन यानी क्या होता है टेन, और टेन की पावर टू यानी क्या होता है हंड्रेड। तो ये हो जाएगा सिक्स हंड्रेड, ये हो जाएगा फोर्टी और ये हो जाएगा फाइव, तो इसको बोलते हैं सिक्स हंड्रेड फोर्टी फाइव, ठीक है। तो सिक्स हंड्रेड फोर्टी फाइव हो जाएगा। तो उसी तरह से अब यहाँ पे यदि पॉइंट लगा हुआ है, पॉइंट के बाद चलना है तो आप इस डायरेक्शन में चलना है, ठीक है। तो सबसे पहले किसको लिखोगे, इस टू को लेंगे, तो इसका बेस भी टेन है तो टेन की पावर क्या होगा, माइनस वन, प्लस फाइव है, इसका बेस भी टेन है, टेन की पावर क्या होगा, माइनस टू। तो दशमलव के बाद आप चलोगे पॉइंट के बाद में, तो उस समय क्या लोगे, माइनस वन माइनस टू लोगे, है ना, बेस की पावर। तो इसको क्या लिखोगे यहाँ पे, टू बाई टेन, इसको क्या लिखोगे, फाइव बाई हंड्रेड, तो ये होगा जीरो पॉइंट टू और ये होगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव, ठीक है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि डेसिमल नंबर सिस्टम जिसको बोलते हैं, जिसमें टेन डिजिट है और सबका बेस कितना होता है यहाँ पे टेन होता है। आई बात समझ में, इसको नोट कर लीजिए।
तो ये देखिए कि बाइनरी नंबर सिस्टम जो होता है, इसमें टोटल कितने डिजिट होती हैं यहाँ पे? टू डिजिट होती हैं, ठीक है? तो टोटल ये आप लिख सकते हैं इसमें कि इसमें ज़ीरो एंड वन, ठीक है, ओनली टू क्या होती हैं यहाँ पे? डिजिट होते हैं। तो इसमें ज़ीरो या zero and one only two digit यहाँ पे होते हैं। तो ये कितने बेस वाला नंबर सिस्टम है? टू बेस। तो इसकी बेस क्या होता है यहाँ पे? टू होता है, ठीक है। तो बाइनरी का बेस यहाँ पे टू रहेगा। तो यहाँ पे जो बाइन किसी भी डेसिमल नंबर को हम किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं? बाइनरी में। और बाइनरी को किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं हम? डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कि ये टू है ना बेस वाला नंबर सिस्टम यहाँ पे होता है। तो ये सबसे बेसिक नंबर सिस्टम है डिजिटल में, ठीक है। जो हम अभी पढ़े डेसिमल, डेसिमल जो है वो डिजिटल में हम यूज करते नहीं है, लेकिन कई बार ऐसे पूछ लेता है क्वेश्चन में, है ना, कि डेसिमल नंबर सिस्टम में कितने डिजिट होते हैं? टेन डिजिट होते हैं, है ना। तो कंफ्यूज हो जाते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं डेसिमल को? दशमलव, है ना, दशमलव, दशमलव प्रणाली। तो कई बार ऐसे दे दिया है, इंग्लिश में नहीं दिया है, हिंदी में लिख दिया दशमलव प्रणाली, तो फिर कंफ्यूज हो गए, दशमलव प्रणाली पता होने के बाद भी नहीं समझ में आएगा, है ना। तो दशमलव प्रणाली है ना, डेसिमल नंबर में याद रखिए टेन डिजिट रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, किसी भी डेसिमल नंबर को बाइनरी में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कन्वर्जन। तो यहाँ पे देखेंगे डेसिमल टू बाइनरी कन्वर्जन, ठीक। तो जैसे कि यहाँ पे कोई डेसिमल नंबर ले लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए ये 91 या और छोटा डिजिट लेना है और छोटा ले लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए ये है 17, ठीक है। तो यहाँ पे जो 17 है, ठीक है, ये कौन सा नंबर सिस्टम है? ये 10 बेस वाला सिस्टम है, यानी डेसिमल नंबर सिस्टम है, और इसको हमको किसमें कन्वर्ट करना है? बाइनरी में। तो किसी भी नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करने के लिए, है ना, याद रखो सब में नियम एक ही रहता है, किसी भी नंबर सिस्टम में कन्वर्ट करने के लिए उस नंबर सिस्टम के बेस से क्या करना है, इसको डिवाइड करना है। तो बाइनरी का बेस कितना होता है? टू, तो इसको टू से डिवाइड करना है, डेसिमल को टू से डिवाइड करना है। और टू से डिवाइड करने के बाद में जो रिमाइंडर होता है, शेषफल होता है, ठीक है, उस रिमाइंडर को, शेषफल को यहाँ पे नोट करना है। यदि रिमाइंडर वन होगा तो वन लिखना है, यदि रिमाइंडर जीरो होगा तो जीरो भी लिखना है, ठीक है। तो जब टू से इसको डिवाइड करेंगे तो कितने टाइम जाएगा ये? एट, कितना होगा? सिक्सटीन, तो सेवनटीन माइनस सिक्सटीन कितना रिमाइंडर आएगा? वन, तो वन को यहाँ पे नोट कर लेंगे, ठीक है। फिर टू से डिवाइड करेंगे कितने टाइम जाएगा? फोर, रिमाइंडर कितना आएगा? ज़ीरो, है ना? फोर इंटू टू एट, तो एट माइनस एट ज़ीरो, तो ज़ीरो लिख लेंगे। फिर टू से डिवाइड करेंगे, कितने टाइम जाएगा? टू, रिमाइंडर कितना आएगा? ज़ीरो, ज़ीरो लिख लेंगे। टू से डिवाइड करेंगे कितने टाइम जाएगा? वन, रिमाइंडर क्या आएगा? ज़ीरो, ज़ीरो लिख लेंगे। अब ये लास्ट हो गया ना, वन ये टू से डिवाइड हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। तो यहाँ से नीचे से ऊपर के डायरेक्शन में इसको लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या लिखोगे? ये वाला वन लिखोगे, वन, फिर ज़ीरो, फिर ज़ीरो, फिर ज़ीरो, फिर वन। तो इस प्रकार से यहाँ पे ये क्या हो जाएगा? बाइनरी नंबर सिस्टम हो जाएगा। जैसे कि मान लीजिए इसको बनाइए थर्टी सेवन, थर्टी सेवन है ये, इस थर्टी सेवन को कन्वर्ट करिए। तो यदि यहाँ पे देखें कि थर्टी सेवन को डिवाइड करेंगे किससे हम? टू से। तो टू से डिवाइड करेंगे तो कितना टाइम जाएगा ये? एटीन। तो शेषफल रिमाइंडर कितना आएगा? वन। टू से फिर क्या हो जाएगा ये? नाइन। शेषफल रिमाइंडर क्या आएगा? ज़ीरो। टू से डिवाइड करेंगे फोर, रिमाइंडर क्या आएगा? वन। टू से डिवाइड करेंगे टू, रिमाइंडर क्या आएगा? ज़ीरो। टू से डिवाइड करेंगे वन, रिमाइंडर क्या आएगा? ज़ीरो। तो इसको यहाँ से लिखेंगे one double zero one zero one, तो ये इसका बाइनरी नंबर आ जाएगा, ठीक है। नंबर जो है वो आपको इस प्रकार से दिया है zero point three seven five, और ये नंबर क्या है? डेसिमल नंबर है, ठीक है। अब इस डेसिमल नंबर को हमको किसमें कन्वर्ट करना है? बाइनरी में। तो इस डेसिमल को हम बाइनरी में कैसे कन्वर्ट करेंगे? तो ये फ्रैक्शन में, पॉइंट्स में, ठीक है। तो इसके लिए अब इसको डिवाइड नहीं करना है, इसको क्या करना है? मल्टीप्लाई करना है। बात समझ में आ गई? तो यदि दशमलव में है तो उस समय आपको उसको डिवाइड नहीं करना है, उसको क्या करना है? मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपको क्या करोगे? मल्टीप्लाई करोगे इसको। तो zero point three seven five into क्या होगा? टू, ठीक है। तो हम बोलेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय टू, तो टू से आप इसको मल्टीप्लाई करोगे, बाइनरी के बेस से इसको आप मल्टीप्लाई करोगे। मल्टीप्लाई करने के बाद में, ठीक है, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? तो 37 कितना हो जाएगा? 74, 75, तो 0.75 ये इसकी वैल्यू आएगी, ठीक है। अभी जो पॉइंट होता है, पॉइंट के पहले वाली संख्या को क्या बोलते हैं? तो इसको बोलते हैं पूर्णांक, यानी कि इंटीजर।
ठीक है? तो ये जो पूर्णांक संख्या होती है, इंटीजर होता है, इस पूर्णांक संख्या को, इस इंटीजर को आपको यहाँ पे नोट करना है, लिखना है यहाँ पे। बात समझ में? तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे? पूर्णांक यानी कि इंटीजर, ठीक है, इसको यहाँ पे लिखो। ठीक, तो कितना इंटीजर है, कितना पूर्णांक है इसका? ज़ीरो, तो ज़ीरो लिखोगे। ठीक, एंड रिमेनिंग वैल्यू को, बची हुई संख्या को यहाँ पे ले आओ। तो बची हुई संख्या आपके पास में कितनी है, इसको टू से मल्टीप्लाई करो तो कितना आ जाएगा ये सेम। फिर इसमें से इंटीजर को यहाँ ले आओ और बची हुई संख्या को यहाँ पे लिखो, फिर टू से मल्टीप्लाई करो कितना आएगा वन। पूर्णांक को यहाँ पे लिखो, ठीक है, यहाँ पे लिख लिए पूर्णांक को। अब क्या बचेगा यहाँ से लाने के लिए? जीरो, जीरो बचा, मतलब आपका प्रोसेस फिनिश हो गया। आई वो समझ में? लेकिन इसको लिखना कहाँ से है? ऊपर से नीचे के डायरेक्शन में लिखना है। तो जब ऊपर से नीचे लिखोगे तो सबसे पहले क्या मिलेगा? जीरो, फिर वन, फिर वन, इसके सामने लगाओगे पॉइंट और ये आपकी हो जाएगी बाइनरी। आई बात समझ में? तो यहाँ पे टू से क्या करना है आपको? मल्टीप्लाई करना है। और मल्टीप्लाई करने के बाद में जो पूर्णांक होती है, दशमलव के पहले वाली संख्या को क्या बोलते हैं? पूर्णांक। उस पूर्णांक को आपको यहाँ पे लिखना है, बची हुई संख्या को फिर लेके आना है, फिर टू से मल्टीप्लाई करना है, फिर उसका जो पूर्णांक आएगा उसको लिखना है, फिर बची हुई संख्या को लेके आना है, फिर टू से मल्टीप्लाई करना है, उसका जो पूर्णांक आएगा उस पूर्णांक को यहाँ लिखना है। अब पूर्णांक लिख लिए, अब कोई संख्या नहीं बची, मतलब प्रोसेस हमारा फिनिश हो गया। यदि संख्या बचते रहती तो हम लगातार क्या करते रहते उसको मल्टीप्लाई करते रहते हैं। ठीक ठीक, नोट कर लिए, इसको बनाइए अपने से, है ना, point one zero one, good. तो इसको यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो गया ये वन पॉइंट टू फाइव ठीक है? ऐसा है? तो इसमें से पूर्णांक को इधर लिख लेंगे। तो पूर्णांक कितना आ गया इसमें? वन एंड रिमेनिंग वैल्यूज़ को यहाँ लेके आएँगे। 0.25 मल्टीप्लाई बाय टू तो कितना हो जाएगा? 0.5 पूर्णांक को अगेन यहाँ पे नोट करेंगे। ज़ीरो एंड रिमेनिंग वैल्यूज़ को यहाँ लेके आएँगे, ठीक है? और फिर से इसको मल्टीप्लाई किए वन आया और पूर्णांक वन को हमने यहाँ पे लिख लिया। अब कोई वैल्यू नहीं बची, ठीक है? अब इसको ऊपर से नोट करेंगे। तो ऊपर से नोट करेंगे तो ज़ीरो वन ज़ीरो ये वैल्यू इसकी यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है? ठीक है? अभी हमने डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट किया, अब बाइनरी को डेसिमल करते हैं, ठीक है? तो बाइनरी टू डेसिमल कन्वर्जन, ठीक? तो उसमें हेडिंग डाल दीजिए बाइनरी टू डेसिमल कन्वर्जन। ठीक है, नोट कर लिए सब। तो बाइनरी टू डेसिमल कन्वर्जन यहाँ पे देखेंगे, ठीक? तो कोई भी बाइनरी नंबर यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है ना? जैसे कि मान लीजिए कोई भी नंबर है, हमारा नंबर यहाँ पे वन ज़ीरो वन वन, ठीक है? तो ये बाइनरी नंबर है, इसको क्या बोलेंगे हम? एलएसबी, इसको क्या बोलेंगे? एमएसबी, ठीक है? तो ये तो हमको कहाँ से चलना है? एलएसबी से एमएसबी के डायरेक्शन में जाना है, ठीक है? तो हम देखेंगे कि बाइनरी का बेस कितना होता है? टू। तो सबसे पहले ये वाले वन को यहाँ पे लिखेंगे और बाइनरी का बेस टू, इसकी पावर क्या लिखेंगे? ज़ीरो। देन ये वाला वन लिखेंगे, बाइनरी का बेस टू, इसकी पावर वन, फिर ये ज़ीरो लिखेंगे इनटू बाइनरी का बेस टू पावर टू, फिर ये वाले वन को लिखेंगे बाइनरी का बेस टू पावर थ्री। तो बेस की पावर ज़ीरो यानी टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर वन, टू, थ्री, जैसे डेसिमल में बताया था आपको, पावर क्या होती जाती है, ठीक है, एलएसबी से एमएसबी की तरफ़ क्या होती जाती है, इंक्रीज होती जाती है। तो यहाँ पे इसका बेस टू है तो इसकी पावर एलएसबी से एमएसबी के डायरेक्शन में क्या होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि इसको क्या लिखेंगे हम, टू की पावर थ्री यानी क्या होता है एट, एट इंटू वन क्या होगा, एट ही रहेगा, ज़ीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो ज़ीरो रहेगा, ये क्या हो जाएगा टू इंटू वन टू रहेगा, ये क्या हो जाता है वन, वन इंटू वन क्या रहेगा, वन रहेगा। तो एट प्लस टू टेन और क्या हो जाएगा ये इलेवन, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं ये कि डेसिमल इलेवन है। तो ये जो बाइनरी वैल्यू है ये डेसिमल इलेवन की बाइनरी वैल्यू है, ठीक है। इसको जब हम इस प्रकार से नोट करते हैं तो हमको ये समझ में आता है कि इसको हम लिखते हैं टू की पावर ज़ीरो, इसको लिखते हैं टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, है ना, ऐसे लिखें। तो इसका मतलब क्या होता है, ये वन, ये टू, ये फोर, ये एट, तो ये क्या होते जा रहे हैं, डबल हो जा रहे हैं। वन का डबल हो गया टू, टू का डबल फोर, फोर का डबल एट, एट का डबल फिर क्या होगा थर्टी टू, फिर सिक्सटी फोर, इस तरह से वैल्यूज क्या होती जाती हैं यहाँ पे डबल होती जाती हैं, ठीक है। तो हम देखेंगे जिसके साथ में ज़ीरो है इसको ज़ीरो से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, और किसी भी वैल्यू को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो ज़ीरो ही होगी, है कि नहीं। तो जो ज़ीरो से मल्टीप्लाई है उसको कैंसिल कर देते हैं, और जो वन के साथ में मल्टीप्लाई होंगी उनको क्या कर देंगे हम यहाँ पे ऐड कर देंगे, तो इनको ऐड कर देंगे तो हम देखेंगे eight plus two plus one क्या हो जाएगा यहाँ पे इलेवन हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस को हम यूज करेंगे, ठीक है, कभी भी बाइनरी को डेसिमल में या डेसिमल को बाइनरी में चेंज करने के लिए, जिससे हमारा समय जो है वहां पे काफी बच जाएगा, ठीक है। आई बात समझ में, इसको नोट कर लीजिए। तो इसके द्वारा हम किसी भी बाइनरी को डेसिमल में चेंज कर सकते हैं या डेसिमल को बाइनरी में आसानी से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कोई भी नंबर ले लीजिए one one zero one one one, ऐसा कोई भी नंबर आपके पास में है, ठीक है, और ये बाइनरी नंबर है, इसको हमको डेसिमल में चेंज करना है, तो हम क्या लिखेंगे one two four eight sixteen thirty two, ठीक है। इसको कैंसिल कर देंगे और बाकी को ऐड कर दोगे thirty two plus sixteen plus four plus two plus one, इनको ऐड कर दोगे, ठीक है, तो आपका डेसिमल आ जाएगा वहां पे। तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी, ठीक है, सिक्सटी, फिफ्टी फोर, फिफ्टी फोर और थ्री कितना हो जाएगा फिफ्टी एट, ठीक है।
फिफ्टी सिक्स, फिफ्टी फाइव होगा, ठीक, फिफ्टी फाइव होगा, तो फिफ्टी फाइव होगा ये, है ना। तो इसको लिख दो फिफ्टी फाइव, तो ये डेसिमल फिफ्टी फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो आसानी से चेंज कर सकते हैं। तो इसी तरह से हम क्या कर सकते हैं, आसानी से इसकी टेबल बना सकते हैं। तो जैसे कि ये कोई डेसिमल नंबर है और ये क्या है, बाइनरी है। तो यदि हम देखें बाइनरी में क्या लिखते हैं, तो बाइनरी में लिखते हैं वन टू फोर एट, ऐसे लिखते हैं। क्या लिखते हैं, वन टू फोर एट, है कि नहीं। यदि बाइनरी क्या है यहाँ पे, डेसिमल क्या है, जीरो है, तो इसके लिए हम क्या लेंगे इसको जीरो, ठीक है। डेसिमल यदि क्या है यहाँ पे वन है, तो इसको क्या रखोगे, हाई, बाकी क्या हो जाएगा, लो। इसकी वैल्यू टू है तो टू को क्या रखोगे, हाई, बाकी क्या हो जाएगा, लो। थ्री चाहिए तो two plus one, two plus, sorry two आ गया, two plus one, two plus one, और बाकी क्या हो जाएगा, लो। फोर चाहिए तो फोर के लिए फोर हाई रहेगा, बाकी क्या हो जाएंगे, लो। फाइव चाहिए, फाइव कैसे मिलेगा, फोर प्लस वन, तो फोर प्लस वन, ठीक है। सिक्स चाहिए तो सिक्स कैसे मिलेगा, फोर प्लस टू, तो फोर प्लस टू, ठीक है। सेवन चाहिए तो सेवन कैसे मिलेगा, ठीक है, फोर टू वन, तो four plus two plus one. Eight चाहिए तो एट के लिए एट हाई रहेगा, बाकी लो। नाइन चाहिए तो एट प्लस वन, ठीक है। टेन चाहिए तो एट प्लस टू, ठीक है। इलेवन चाहिए, इलेवन चाहिए तो eight plus two plus one. Twelve चाहिए तो एट प्लस फोर, और यदि आपको थर्टीन चाहिए, ठीक है, और यदि आपको यहाँ पे फोर्टीन चाहिए, और यदि आपको फिफ्टीन चाहिए तो सभी वन हो जाएंगे। तो यदि फिफ्टीन चाहिए तो eight plus four plus two plus one, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्या किया, हमने डेसिमल को क्या करते थे, हम टू से डिवाइड करते थे और टू से डिवाइड करके फिर रिमाइंडर लिखते थे, है कि नहीं। हमने बिना डिवाइड किए इस मेथड के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, डेसिमल को बाइनरी में कन्वर्ट कर लिए कि हमको डेसिमल कुछ भी चाहिए, सिक्स चाहिए तो इसमें देखो सिक्स कैसे बनेगा, तो फोर टू से सिक्स बनेगा, तो इन दोनों को हाई रखेंगे, ठीक है, और बाकी को क्या रख देंगे वहां पे, लो रख देंगे, ठीक है।
अब यदि हमारा जो बाइनरी है वो इस फॉर्म में दिया हुआ है और इसको हमको किसमें चेंज करना है, डेसिमल में चेंज करना है, तो इसको हम डेसिमल में कैसे चेंज करेंगे? ठीक है, तो जैसे कि आपको जब डेसिमल पढ़ रहे थे तो उससे बताया था कि बेस की पावर हम क्या लिखे थे, माइनस वन, दशमलव के बाद टेन की पावर माइनस वन, फिर क्या लिखे थे, टेन की पावर माइनस टू, इस डायरेक्शन में चलना है, तो इस डायरेक्शन में चलना है, टेन की power minus one minus two ऐसे लिए थे क्योंकि उसका बेस टेन है, यहाँ पे इसका बेस क्या है टू, तो टू बेस पे लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले लिखेंगे जीरो, टू की पावर माइनस वन, फिर वन, टू की पावर माइनस टू, फिर वन, टू की पावर माइनस थ्री, तो ये क्या हो जाएगा zero plus one by four plus one by eight. तो वन बाई फोर को क्या लिखते हो जीरो पॉइंट, और वन बाई एट को क्या लिखोगे zero point one two five, ठीक है ना, zero point one two five, twenty five का आधा हो जाएगा, है ना, तो साढ़े बारह हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे इसको कैंसिल कर देंगे, तो अब इसको ऐड कर दीजिए तो क्या हो जाएगा zero point three seven five. यही था अपना डेसिमल, इसी डेसिमल का हमने बाइनरी निकाला था और उसी बाइनरी का हमने वापस क्या कर लिया, डेसिमल निकाल लिया। तो नेक्स्ट जो अपना था वो था zero point one zero one, इसको कन्वर्ट कर लीजिए। ठीक है, तो ये हो जाएगा यहाँ पे वन, ये हो जाएगा जीरो, तो ये क्या हो जाएगा one by two plus zero plus one by eight, यानी कि zero point five plus zero point one two five, तो ये हो जाएगा zero point six two five. अब इसके बाद में देखेंगे एडिशन ऑफ बाइनरी, बाइनरी को जोड़ना, सब्ट्रैक्शन ऑफ बाइनरी, बाइनरी को घटाना, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, है ना, उसको देखते हैं।
तो बाइनरी नंबर्स को कैसे हम ऐड करते हैं, ठीक है? तो जैसे कि मान लीजिए यदि बाइनरी में ज़ीरो है, ठीक है, तो ज़ीरो प्लस ज़ीरो क्या आएगा? ज़ीरो। यदि वन है, वन प्लस ज़ीरो क्या आएगा? वन। ज़ीरो प्लस वन भी आएगा वन। यदि वन प्लस वन है तो एक्चुअल में जो वन प्लस वन है इसको क्या लिखते हैं हम? टेन, ठीक है। तो वन प्लस वन बाइनरी में क्या होता है? टेन। और टेन का लेते हैं हम ज़ीरो और बच गया वन, तो उसको क्या लेंगे? हासिल, यानी कैरी करेंगे। तो यहाँ पे कैरी क्या करते हैं? वन, ठीक है। तो वन प्लस वन होता है टेन, टेन का ज़ीरो, कैरी भरेंगे वन। आई बात समझ में? तो यहाँ पे ये स्पेशल रूल है, इस रूल को आपको याद रखना है यदि एडिशन बाइनरी का करना है। बाकी तो सिंपल रूल है, जो नॉर्मल हम मैथ्स में पढ़ते हैं वही रूल है, है ना। ठीक, अब जैसे कि टू बाइनरी नंबर्स को हम क्या करते हैं यहाँ पे ऐड करते हैं। जैसे यहाँ पे मान लीजिए हमको ऐड करना है ज़ीरो वन ज़ीरो वन, ठीक है, प्लस ज़ीरो वन ज़ीरो वन, इनको हमको ऐड करना है टू बाइनरी नंबर को। तो यदि मैथ्स में आपको देता एडिशन तो कहाँ से करते हैं आप, ठीक है, एलएसबी से स्टार्ट करते हो, है ना, तो यहीं से स्टार्ट करेंगे सेम। तो one plus one ten, ten का ज़ीरो, कैरी वन, तो कैरी वन ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे कैरी वन आ गया, तो ये कैरी आ गया वन। तो वन प्लस ज़ीरो क्या होता है, वन प्लस ज़ीरो वन, तो इन दोनों का जो सम है वो यहाँ पे कितना आएगा, वन आएगा। फिर वन प्लस ज़ीरो, इन दोनों का सम कितना आएगा, वन। सेम प्रोसेस यहाँ रिपीट होगा, one plus one ten, ten का ज़ीरो कैरी वन, ठीक है। तो ये हमने किया यहाँ पे कैरी वन किया, ठीक है। तो फिर यहाँ पे वन प्लस ज़ीरो क्या आ जाएगा, वन, फिर वन प्लस ज़ीरो क्या आ जाएगा, वन। आई बस में।
इसको ऐड करिए वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है, और वन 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 वन, इसको ऐड करिए, ठीक है, बन गया, बन गया। तो यहाँ पे देखेंगे ज़ीरो प्लस वन क्या होता है, one, one plus one ten, ten का क्या लिखोगे, ज़ीरो, कैरी क्या करोगे यहाँ पे वन, ठीक है, वन प्लस ज़ीरो क्या आ जाएगा one, one plus one ten का क्या लिखोगे ज़ीरो, कैरी क्या करोगे यहाँ पे वन, ठीक, वन प्लस वन टेन का क्या लिखोगे ज़ीरो, कैरी क्या करोगे यहाँ पे वन, ज़ीरो प्लस वन क्या हो जाएगा वन, जो कैरी किए हो उसको यहाँ लिख लोगे, ठीक है। यदि हमको समझने में दिक्कत हो रही है, हमको नहीं समझ में आ रहा है कुछ भी, ठीक है, कैसे बनेगा नहीं समझ में आ रहा है कुछ भी, ये नियम भी हमको याद याद कुछ नहीं रखने हैं, बात समझ में आई। और हमको एडिशन भी करना है, सब्ट्रैक्शन भी करना है, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन सब करना है, ठीक है। तो इसके लिए आपको सिर्फ ये याद रखना है, ये तो आपको याद रहेगा ही, याद रखना ही पड़ेगा, इसके अलावा तो कुछ काम चलने वाला नहीं है, ठीक है। तो आपको सिर्फ क्या याद रखना चाहिए, वन टू फोर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, one two four eight, right. इनको क्या करना है, ऐड, तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पे टेन, ठीक, एट प्लस टू कितना होगा ये टेन, ये कितना होगा फिफ्टीन, टोटल कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। तो हमने क्या किया, इन बाइनरी को डेसिमल में चेंज कर लिया, क्योंकि हमको पता है ना वन टू फोर एट होता है, तो हमने तुरंत बाइनरी को किसमें चेंज कर लिया, डेसिमल में चेंज कर लिया, डेसिमल डेसिमल को ऐड कर लिया, ठीक है। अब हमको क्या चाहिए, ट्वेंटी फाइव का बाइनरी चाहिए, तो हम लिखेंगे one two four eight sixteen, ठीक है। इससे ज्यादा वैल्यू नहीं लेनी है, सिक्सटीन के बाद क्या आएगा थर्टी टू, तो ये नहीं लेना है, इससे छोटी वैल्यू तक ही लिखना है, ठीक है ना, उससे ज्यादा नहीं लिखना है। तो हम देखेंगे यहाँ पे सिक्सटीन लोगे, हाईएस्ट से चलना है आपको, सिक्सटीन में कितना ऐड करोगे, मैक्सिमम एट, तो एट ऐड करोगे, सिक्सटीन और एट कितना होगा ट्वेंटी फोर। अब कितना ऐड करना है वन, तो वन ऐड करने के लिए क्या चाहिए, वन। तो बाकी को क्या कर दोगे, तो ये आपका बाइनरी हो गया। तो ये 25 का बाइनरी हो गया। तो ये अपना जो आंसर आया है 25 है। आई बात समझ में? तो ये आपको याद रखना है, तो इससे आप आसानी से कर सकते हो, बाकी रूल्स आपको कोई भी याद रखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो जैसे कि आपको मान लीजिए इसको ऐड करना है, बोलता one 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 one, इसको ऐड करना है, इसको ऐड करिए, ठीक है, तो बन गया होगा सबसे, है ना। ये क्या आएगा, वन टू फोर एट, कितना है फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन कितना आ जाएगा थर्टी। अब थर्टी का हमको निकालना है तो थर्टी से ज्यादा तक नहीं लेना है, थर्टी से कम तक लेना है, यानी सिक्सटीन तक लोगे आप। तो यदि हम देखेंगे कि कितना हो जाएगा ये ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर में कितना ऐड करोगे फोर, ठीक है, तो ट्वेंटी फोर में फोर ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट प्लस थर्टी हो गया, इसके लिए क्या लगा दोगे जीरो, तो ये इसका क्या होगा बाइनरी, ठीक है। यदि हम डायरेक्ट ऐड करेंगे तो वन प्लस वन का ten, one plus one ten, zero, carry क्या करोगे one, one plus one ten का जीरो लोगे यहाँ पे, ठीक है, और कैरी क्या करोगे वन, जीरो प्लस वन क्या हो जाएगा वन, वन प्लस वन का टेन, टेन का zero, carry one, zero plus one one, one plus one का टेन, टेन का zero, carry one, zero plus one one, carry को यहाँ लिख लीजिए। तो दोनों में सेम आंसर आया, ठीक है ना। तो सबसे बेस्ट मेथड आप लोगों के लिए यही है, वन टू फोर एट याद रखिए, इसमें आपको बाकी रूल्स याद नहीं रखने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि एडिशन तो फिर भी इजी है, सब्ट्रैक्शन में थोड़ा सा और तकलीफ होगी, है ना, मल्टीप्लिकेशन में थोड़ा और ज्यादा तकलीफ होगी। तो यदि यहाँ पे देखेंगे सब्ट्रैक्शन, ऑफ़ बाइनरी तो बाइनरी को सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे? तो सबको पता है कि मैथ्स में ज़ीरो माइनस ज़ीरो तो ज़ीरो ही होता है, वन माइनस वन भी ज़ीरो ही होता है, और वन माइनस ज़ीरो क्या होता है? वन होता है। लेकिन यदि बोला जाए कि मैथ्स में आप ज़ीरो में से वन को माइनस करो, ठीक है, तो नहीं कर पाओगे। तो क्या बोलोगे कि भाई हमको क्या लेना पड़ेगा, हमको उधारी लेना पड़ेगा, है ना, यानी हमको बोरो लेना पड़ेगा, उधारी लेना पड़ेगा। तो बोरो या उधारी हमको चाहिए, ठीक है। तो जब हम बोरो या उधारी लेंगे, ठीक है, आपको क्या बोला गया, ज़ीरो में से वन को माइनस करो। तो ज़ीरो तो छोटी संख्या है, वन बड़ी संख्या है, सब्ट्रैक्ट नहीं हो सकती। तो हमको क्या लेना पड़ेगा, एक बोरो लेना पड़ेगा। तो हमने क्या ले लिया यहाँ पे, एक बोरो लिया। तो जब हमने बोरो लिया तो ये क्या हो जाएगा, टेन। टेन में से वन माइनस करेंगे तो क्या आएगा, वन, ठीक है। तो यानी कि ज़ीरो माइनस वन क्या होता है, वन। टेन माइनस वन क्या होता है, वन, ठीक है भाई समझ। यदि कहीं पे ऐसा आता है ten sorry nine minus zero की वैल्यू क्या होती है, वन, और यदि आता है नाइन माइनस वन की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। अब ये कैसे आएगा उसको देखते हैं आगे, ठीक है। यदि आपको बोला जाता, चलो इसको इतना समझ में आया अभी, पहले ये रूल है, ये स्पेशल रूल है। तो ये स्पेशल रूल क्या है, ज़ीरो माइनस वन यानी low minus high, zero minus one की वैल्यू क्या होगी, वन। कब होगी, जब आपको मिलेगा बोरो। तो यहाँ पे हमने क्या लिया हुआ है, बोरो वन लिया हुआ है, ठीक है। तो बोरो वन, ठीक है, बोरो क्या लोगे आप वहाँ पे, वन, ठीक। अब ये कंडीशंस कैसे आती हैं, तो इसको यदि हम देखें यहाँ पे, पहले सिंपल एग्जांपल देखते हैं। तो यदि सिंपल एग्जांपल यहाँ पे देखें कि वन ज़ीरो वन ज़ीरो में से आपको बोला गया ज़ीरो वन ज़ीरो वन को माइनस करो, ठीक है। तो हमने देखा कि ज़ीरो माइनस वन तो हो नहीं सकता है, लेकिन हो सकता है कब, जब हमको क्या मिलेगा, बोरो मिलेगा। तो हमने इससे बोरो ले लिया, तो ये क्या हो गया, टेन, ठीक है। तो टेन माइनस वन क्या हो जाएगा, वन। जिससे बोरो लिए उसके पास क्या बचा अब, ज़ीरो। तो ज़ीरो माइनस ज़ीरो क्या हो जाएगा, ज़ीरो। सेम कंडीशन यहाँ आएगी, ठीक है? तो यहाँ से आपको क्या लेना पड़ेगा? बोरो लेना पड़ेगा, उधारी लेनी पड़ेगी। तो बोरो आपने वन ले लिया, ठीक है? तो बोरो वन लेने पे ये कितना हो जाएगा? टेन। तो टेन माइनस वन क्या होगा? वन, जिससे बोरो लिए हो उसके पास ज़ीरो, तो ये हो गया ज़ीरो। तो ये आपका आंसर आएगा, ठीक है? बात समझ में आई? लेकिन यदि हमको इस तरह का क्वेश्चन दे देता है वन ज़ीरो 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 और बोलता है कि भाई इसमें से ज़ीरो ज़ीरो वन वन इसको सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है? तो इसको हम कैसे सब्ट्रैक्ट करेंगे? दोनों ही बाइनरी नंबर हैं। तो जैसे कि यदि आपको बोला जाता है ना डेसिमल मैथ्स में, तो यदि आपको बोला जाता कि 3000 है और इस 3000 में से 32 को सब्ट्रैक्ट करो, तो आप कैसे सब्ट्रैक्ट करते हैं? तो आप बोलते हैं कि इधर से हमको लेना पड़ेगा उधारी, बोरो इधर आएगा, क्या वो इधर रुकेगा? नहीं, आगे बढ़ जाएगा, इधर आ जाएगा, ठीक है? क्या वो इधर रुकेगा? नहीं, इधर आगे बढ़ जाएगा, क्या इधर रुकेगा? यस। तो इसको क्या बना देगा वो? टेन। लेकिन चूँकि वो इधर से होते हुए आया है लेकिन इधर रुका नहीं है, बट इनको नाइन तक हाई करते हुए आएगा वो। आई बात समझ में? इसको नाइन तक हाई करते हुए पहुंचेगा इधर। तो हम देखेंगे कि टेन माइनस टू क्या लिखते हैं हम? एट। नाइन माइनस थ्री क्या लिखते हैं? सिक्स। ये होता है नाइन और ये होता है थ्री, ठीक है? तो यदि तीन हजार में से बत्तीस को माइनस करें, थर्टी टू को सेपरेट करें तो सॉरी टू, तो कितना आ जाएगा हमारे पास में? टू नाइन सिक्स एट ये आ जाएगा, ठीक है? तो सिमिलरली यहाँ पे भी कि हमको इनको सेपरेट करना है और चाहिए इसको बोरो, तो बोरो यहाँ से चलेगा, इसके पास रुकेगा क्या? नहीं, इसको नाइन तक हाई करेगा, इसके पास रुकेगा क्या? नहीं, इसको भी नाइन तक हाई करेगा, इसके पास रुकेगा क्या? यस, इसको टेन तक हाई करेगा। तो टेन माइनस वन क्या हो जाएगा? वन, जैसा कि हमने रूल बताया यहाँ पे। और nine minus nine minus one, nine minus one क्या होगा? और नाइन माइनस जीरो क्या होगा? वन, ठीक है? और इसको तो ले चुके हो, ये क्या हो गया है? जीरो। तो ये आपका आंसर है।
ठीक है? तो थोड़ा सा क्या हो रहा है, कॉम्प्लिकेशन हो रहा है, समझने में तकलीफ होगी। अभी तो चलो समझ में भी आएगा, लेकिन आगे चल के याद रहेगा कि नहीं रहेगा, कोई उसकी गारंटी नहीं है। तो इसके लिए सबसे बेस्ट मेथड हमारे पास में क्या है, वन टू फोर एट है कि भाई हम इसको वन टू फोर एट कर लेते हैं। तो हम देखेंगे कि ये क्या होगा टेन, ये क्या होगा फोर प्लस वन फाइव, तो दोनों का डिफरेंस किसके बराबर होगा, फाइव के। अब यदि हमको फाइव चाहिए तो फोर और वन को हाई रखेंगे, फोर और वन को हाई रखेंगे, बाकी वो क्या कर देंगे लो, तो हमारे पास में फाइव का बाइनरी आ जाएगा, है कि नहीं? बात समझ में आई? तो उसी तरह से हम इसको भी यूज कर सकते हैं कि इतने सारे रूल कहाँ तक याद रखोगे आप लोग, है ना, क्योंकि मैं तो क्या पढ़ाते रहता हूँ तो मुझे याद रहते हैं, है ना, लेकिन आप लोग को अभी याद रहेंगे लेकिन बाद में भूल सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसको वन टू फोर एट करना है। तो ये किसके बराबर है, एट, ये किसके बराबर है यहाँ पे थ्री, दोनों का डिफरेंस क्या आएगा फाइव। अब हमको चाहिए फाइव, तो फाइव कहाँ से आएगा, देखो फोर और वन से आएगा, फोर और वन को हाई, बाकी को क्या रखोगे लो, तो ये आपके पास में आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। तो हो जाएगा एडिशन और सब्ट्रैक्शन, ठीक है। तो मेथड वही यूज करना है वन टू फोर एट, बस इतना आपको याद रखना है। उसके बाद में होता है मल्टीप्लिकेशन। तो मल्टीप्लिकेशन के लिए तो यहाँ पे नॉर्मल जो मल्टीप्लिकेशन के रूल हैं वही हैं, ठीक है, कि वन इंटू वन क्या होगा वन, जीरो इंटू वन क्या होगा जीरो, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे one zero one into one zero one, इनको क्या करना है हमको यहाँ पे मल्टीप्लाई करना है, ठीक। तो ये दोनों बाइनरी नंबर हैं, इन दोनों बाइनरी नंबर को मल्टीप्लाई करने के लिए क्या करते हो, जो नॉर्मल हम मैथ्स में करते हैं कि इससे क्या करोगे, इन सबको मल्टीप्लाई करोगे। तो वन इंटू वन क्या होगा वन, वन इंटू जीरो क्या होगा जीरो, वन इंटू वन क्या होगा वन। फिर क्या करते हो, क्रॉस लगाते हो, फिर जीरो से मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएँगे सब जीरो हो जाएँगे।
फिर डबल क्रॉस लगाओगे, फिर वन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन ज़ीरो वन आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या करते हो, ऐड करते हो, तो इनको क्या करोगे आप, ऐड करोगे, ये one one plus one, sorry zero plus zero zero, one plus one का टेन का zero, carry one one one, ठीक है। तो ये आपके पास में इसका बाइनरी आ जाएगा, ठीक, समझ में आई बात। तो सिंपल जो मैथ्स में हम करते हैं वही वैसे ही इसमें यूज करना है, ठीक है। लेकिन वैल्यूज जब बढ़ जाएँगी, वैल्यूज जब क्या हो जाएँगी, बड़ी हो जाएँगी, तो वहाँ पे मल्टीप्लाई करना फिर क्या होगा, डिफिकल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए भी आपको याद रखना है कि ये वन टू फोर है, ये वन टू फोर है, यानी कि ये फाइव है और ये भी फाइव है, तो फाइव इंटू फाइव कितना होता है, ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का निकालने के लिए one two four eight sixteen चाहिए, तो हाई हाई, ठीक है, कितना हो जाएगा ये ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, ये दोनों क्या होंगे, जीरो, ठीक है। तो हमने क्या किया, डेसिमल में कन्वर्ट कर लिया, फाइव फाइव को मल्टीप्लाई कर लिया, डेसिमल ट्वेंटी फाइव आया, और ट्वेंटी फाइव डेसिमल को हमने तुरंत बाइनरी में चेंज कर लिया, ठीक है। इसी तरह से डिवीजन कर सकते हो आप। डिवीजन के लिए नंबर ले लेते हैं कोई क्वेश्चन। तो जैसे कि यहाँ पे है डिवीजन, यानी कि डिवाइड करना है हमको, ठीक है। तो यहाँ पे एक नंबर है वन वन जीरो वन वन और बोलता है कि इसको आपको डिवाइड करना है और वो वैल्यू है जीरो वन वन, इससे आपको डिवाइड करना है, ठीक है।
तो जैसे हम नॉर्मल डिवीज़न करते हैं, वैसे ही करना है, ठीक है? बस में तो डिवीज़न हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि कितने टाइम जाएगा ये वन टाइम, है ना? बाइनरी के पहले ज़ीरो होने से कोई वैल्यू उसकी नहीं होती है। तो इसको आप यहाँ से हटा भी सकते हो। तो इसको डिवाइड करोगे तो कितने टाइम डिवाइड होगा ये? वन टाइम। तो वन टाइम डिवाइड होगा तो कितना आएगा? ठीक? उसके बाद में क्या करते हो? माइनस। तो ये दोनों वैल्यूज़ क्या हो जाएँगे यहाँ पे? कैंसिल, ठीक है? फिर उसके बाद में क्या लेते हो? ज़ीरो, ठीक? अब ये कितने टाइम जाएगा? तो ये जाएगा ज़ीरो टाइम, ज़ीरो टाइम जाएगा ये, ठीक है? तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ये हो जाएगा ज़ीरो, उसके बाद क्या लोगे यहाँ पे? वन। अब ये कितने टाइम जाएगा? ज़ीरो टाइम जाएगा, ठीक है? तो अब उसके बाद में क्या लोगे यहाँ पे? वन। अब ये कितने टाइम जाएगा? वन टाइम जाएगा, ठीक है? तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी? कैंसिल। तो हमारा आंसर क्या आएगा? वन डबल ज़ीरो फाइव, ठीक है? तो यदि आपको डिवीज़न करने में दिक्कत होगी तो आप क्या करोगे, इसको कर लोगे one two four eight sixteen one two, ठीक है? तो कितना हो गया ये? ट्वेंटी फोर और थ्री कितना हो गया? ट्वेंटी सेवन। ये है ट्वेंटी सेवन और उसको हम डिवाइड किससे कर रहे हैं? थ्री से। तो कितना आएगा ये? नाइन। तो नाइन का बाइनरी क्या होता है? तो one two four eight one, ठीक है, वन ज़ीरो ज़ीरो। तो ये नाइन का बाइनरी होता है। तो हमने क्या किया, दोनों को डेसिमल में चेंज कर लिया, डिवाइड कर लिया और बाकी डेसिमल में आंसर आएगा उसको बाइनरी में चेंज कर लो। तो बाकी रूल्स आपको याद रखने की। हम्म
शेष फल आ गया तो शेष फल आ गया तो।
शेषफल वाले आएँगे ही नहीं, शेषफल वाले आएँगे तो फिर वो आपके लिए फिर पॉइंट वाला जो आपको बताया है ना, फिर वैसे करना पड़ेगा। तो उस तरह के क्वेश्चन आप लोगों को नहीं देगा। तो डिवीज़न में इस प्रकार से क्वेश्चंस आपके रहेंगे जो कंप्लीटली डिवीज़न हो, है ना, ठीक है, समझ में आया ये? तो सिंपल आपको बताया लॉजिक, वो आप लॉजिक लगाओ, बाकी आप टेंशन में नहीं रहोगे। इसके बाद में होता है वंस कॉम्प्लीमेंट, टूज कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, बाइनरी में नाइन्स और टेंस डेसिमल में, तो उसको कल देखते हैं ना, इसको आगे कल देखते हैं।